हलो दोस्तों आप सभी का अपने यूटूब चैनल पर हर्दिक स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश स्टेट मेटिकल फैकल्टी थर्ड राउंड काउंसिलिंग में आपको कौन-कौन से डिप्लोमा कोर्स से सेंड कॉलेज लॉक करने चाहिए जिससे कि आपको गवर्मेंट प्राइवेट कॉलेज आसानी से मिल जाए तो फ्रेंट्स ये वीडियो आप सभी के लिए महतपूर्ण होने वाला इसपेसली उन स्टुडेंट के लिए महतपूर्ण है जिनमें लिखा रहा है इस बीडियो को पूरा देखें वीडियो को ला पूर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंसती रहे तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीधा आपको लिए चलते हैं उत्तर प्रदेश स्टेट मेटिकल फैकल्टी की बेफ साइट पर जैसा कि आप सभी फ्रेंट्स जानते हैं कि सेके कंसलिंग कोई भी स्टूडेंट किसी भी कॉलेज में एड्विसन नहीं करा पाएगा यह बात अलाग है कि क्सी कालोज में सुनने में कि चार को अडिविसन होगा लेकिन आप कॉलेज में संपरक लीजिए एक तारीक के बाद यह अफ्राइट्ञ नहीं है कि आप किसी का प्राइविट कॉलेज मिल जाए तो फ्रेंड्स सबसे पहले चलते हैं एक नए नोटिफिकेशन के बारे में जो है तो पुराना लेकिन आपको देखना जरूरी है बहुत इंपॉर्टेंट है तो फ्रेंड्स ये नोटिफिकेशन है जो सीटों की संख्या बढ़ाई गई है EWS कोटा लागू होने का बात उसकी अब बात करते हैं कि मैं आप लोगों को इसको क्यों दिखा रहा हूं तो फ्रेंड्स इसका और इस वीडियो के साथ बहुत समंध है क्योंकि उत्तर प्रजेश स्टेट मेटिकल फैकल्टी की फर्स्ट एंड सेकेंड राउंड काउंसलिं में हुआ है तो उन लोगों को अभी घवराने की ज़्यादा जरूरत नहीं है कि क्योंकि उत्तर प्रजेश स्टेट मेटिकल फैकल्टी हर एक साल की तरह इस साल भी थर्ड राउंड काउंसलिंग कराने वाली है अब बात करते हैं हम किस टाइप की कॉलेज चुने क्योंकि लगातार मेरे कमेंट बॉक्स में इसी टाइप के को से पूछे जाते हैं किसार हमने यह चोना था लेकिन मुझे क्यों नहीं मिला तो मैं एक बात आपको क्लिय कर देना चाहता हूं कि सबसे ज़्यादा मारा मारी होती है उतर प्रजेश स्टेट मेटिकल फैकल्टी में चार चाहे उसकी रहें के हजार हो चाहे उसकी रहें के चार हजार हो वो फश्ट राउंड काउंसिलिंग में डी फार्मा ही क्लिक कर देता है सारे डी फार्मा के कॉले चूज कर लेता है नमबर दो की बात करें तो नमबर दो में आता है अल्टी अब बात करते हैं अल्टी में इ MRI technician नहीं होगा X-ray नहीं होगा लेकिन lab की जगह जरूर बारी होगी क्योंकि lab जो होती है हर एक hospital की backbone मानी जाती है तो कोई भी छोटे से छोटा अगर स्वास्त के इंद खुलेगा तो उसमें lab की जगह जरूर publish होगी और यही कराण है कि उत्तरप्रदेस में सबसे जादा जो पेकेंसी निकलती है वो lab technician की निकलती है और सबसे कम अगर निकलती है तो वो निकलती है x-ray technician की इसलिए second round counseling में सबसे जादा जो selection हुए है सबसे जादा जो allotment हुए है वो x-ray technician की हुए है क्योंकि first round के बाब जूद भी और आज तक आज भी जो आईडियसन होंगे एक फरवरी को आज माने मतलब आज जो आडियसन होंगे उसमें उसके बाब जूद भी जो जगह खाली रहने वाली है वो अक्सलट टेक्शन की खाली रहने वाली है नमबर तीन पे सबसे ज़्यादा मारा मारी होती है उसका नाम है रेडियो थरेपी टेकनिसियन यदिप इसकी सीटें उत्तर प्रदेश में बहुत कम है लेकिन इसका स्कोप बहुत ज़्यादा है सीटों की संग्या के आदारपारी आप मान सकते हैं और उसके बाद जो सबसे ज्यादा बीड़ रहती है वो होता है आपके लिए के जी एमसी किंग जार मेटिकल कॉलेज में और उनमें भी सबसे जाना रहती है फिजियो थरेपी ओटी इंड काडियोजी से ध्यान आया इसका अलग से मेरिट बेस सेलेक्शन होता है हिर्दा रोग संस्थान कानपुर से जैसे ही फारण निकलेगा आपके लिए तुरंत वीडियो आ जाएगा और अब बात करते हैं सबसे लास्ट यानि सबसे फिसड़ी कोर्स की फिसड़ी तो नहीं कहेंगे लेकिन जॉब के अकॉर्डिंग और नमरा बैकेंसी के रिकॉर्डिंग सबसे कम बैकेंसी निकलती है लेकर फ्रेंट एक्सरे टेकिनिशन की बैकेंसी यूपी में भले ही कम निकलती है तो आपको घवराने की जुरूद नहीं है जिन स्टूडेंट को एक्सरे टेकिनिशन मिला है अब बात करते हैं कि आपको थर्ड राउंड काउंसिलिंग के लिए क्या-क्या चूस कर लेना चाहिए कि क्या क्या में कॉलेज चाहिए तो फिर्ड दो टाप के स्टूडेंट एक स्टूडएंट यह हैं कि हमें कोई भी कॉलेज मिल जाए कोई भी गुवर्यमेंट के लाज और प्राइबिट कॉलेज मिल जाए इसके रिगार्डिंग वीडियो आप दिस्कूटों आप में जेह सकते हैं तो आप कॉआंसलिंग के बाभ्जूत भी काफ़ी संख्या में सीटें उपलभ्धत रहेंगी यह लिकला है לו काफ़ी कमरेंगी लेकिन जो स्टुडस निर वाई हैं सैकन कोई भी कॉलेज गवर्मेंट मिल जाए तो आपके लिए सबसे अच्छा चांस है कि आप एक्सरेट टेक्निशन फुल्फिल्ड कीजिए जाए वो प्राइबिट में हो या एक्सरेम हो मुझे पूरा विश्वास है आपको एक्सरेम मिल जाएगा या लेकिन फाइनली यह के लिए का सीटों की बात करें तो की सीटे हैं 80 से लगवग सीटे अब लेवल रहेंगी 200 की सीटे अवेलेवल रहेंगी क्योंकि जो ट्रांसपर चाहते हैं लटीशो फार्मेसी में वो ट्रांसफर कराएंगी अपना थर्टारौंड काउंसलिंग में लेकिन आप जयान रख के लिए मैं एक बढ़िया अपर्चुन्टी दूंगा कि आप एक्सरे लॉक कीजिए एक्सरे में आपका ज्यादा से ज्यादा चांस रहता है कि में कॉफी सरे च्टुटेंट छोड़ देते हैं क्योंकि वह चाहते हैं कि रैंक रैंक ज्यादा हुने के बावजूद भी फार् में खाली हैं इमर्जेंसी इन ट्रॉमा केर में खाली हैं एंड डिप्लोमा इन ब्लड टॉंस फ्यूजन में खाली हैं और फिजियो थेरेपी इसमें आप जो भी सीट फुल्फिल करें एक बार कमेंट बॉक्स में काफी स्टुडेंट वहां अलेडी सेलेक्टेड हो चुके से कॉलेज में कौन कौन से डिप्लोमा कोर्स में कितनी कितनी सीटे खाली हैं उसी के अकार्डिंग आप थर्ड राउंड काउंसलिंग के लिए सीट लॉक कीजिएगा थेंक्स पार वाचिंग और सब्सक्राइब मैं चैनल